अरे बास मामू का मापाँ क्या होता है अरे बमा क्या होता है जेहूं का मामा नहीं मालू cheap चैरा तुम्हें नहीं बता है हम में है पता गूगल करें लो हो गेहूं का मामा भा इसमें तो बहुत सारे लिस्ट आ रहे हैं कौन सा देखना है एक एक करके देख ला भाया कोई सा भी एक एक करने में तो बहुत टाइम लग जाएगा यार किसी में तो कुछ दिखा रहा है, किसी में कुछ दिखा रहा है, किसी में पता नहीं क्या डाला हुआ है, किसी में कुछ लिखा है जी कुछ तो फरजी होई जी हैं बरबाद गुलिष्टा करने को बस एक ही उल्लू काफी है आबाद गुलिष्टा क्या होगा जब हर साखत उल्लू बैठा है नमस्कार दोस्तों मैं हूँ मनीश अर्मा और आप देख रहे हैं टेक्वित सर्मा तो चलिए आज की कारवाई फिर सुरू करते हैं बरबाद गुश्टा करने को बस एक ही उल्लू काफी है इसका मतलब मैं अभी समझाओंगा फिलाद असको थोड़ा सा करीब आज आई हमारे जिससे थोड़ा से अंट्रैक्शन हम लोग का अच्छा बने जो आजकल हमारे काफी फेमस है यूटूब गूगल ये प्लेस है हमार एक प्लेटफॉर्म है जिसमें की हमको इनफॉर्मेशन मिलती है वो चाहे बच्चे हो पढ़ने वाले बच्चे हो इवन आज कल का आप देख रहे हैं एक साल दो साल के बच्चे भी स्मार्ट फोन लेके चल यूज करना स्टार्ट कर दें उनको भी पोगो और संथिंग कार करते हैं इनफॉर्मेशन लेने के लिए जो बरवाद बुलिष्टा करने को एक ही उल्लू काफी है इसका मतलब हुआ जो हमारे यूटूब में फरजी चैनल बने हुए हैं मतलब ऑथंटिकेट कुछ यूजर है जो बहुत महनत करते हैं चलिए उनकी बात ठीक है उनको अब कोई फीस नहीं देनी है कोई नहीं देनी है ठीक है अच्छी बात है ग्रेटिविटी का कोई वो नहीं है आप दिखाएगे नॉबल जो मैच्वर के लोग है जो बहुत ज़्यादा देख चुके हैं यूटूब या गूगल वगएरा तो उनको पता होता है यह वाले फरजी किसान को क्या मालूम की जो यूटूब में डाला हुआ यह फरजी है नहीं किसान क्या करेगा किसान की जिम्मेदारी होनी चीए उनको अवेरनेस नहीं है बैड़ इतना किसानवेर हो गया है कि यूटूब यूस कर रहा है काफी है तो मेरे खहल से मेरा आज को टपिक यही है कि जो फर्जी यूजर फर्जी फिफेक यूजर यूजर यूटूब पे आ जाते हैं अपने content डालते हैं, लोगों को गुम्राह करते हैं, परिशान करते हैं एक तरह से, वो बहुत ही harmful है हमारे समाज के लिए, हमारी society के लिए, हमारी culture के लिए जो हमारी generation आगे बढ़ रही है, क्योंकि वो कुछ भी gain करती है, वही एक वर के लोगों जब भी YouTube में देखेंगे, आ अपने अंदर store करेंगे, बहुत दिक्कत हो जाती है, तो गेहु का मामा में उन्हें जो topic यूज किया था, वो गेहु का मामा क्या होता है, गेहु का मामा उसी तरह से होता है, जैसे कि YouTube में, जब कुछ भी डूढ़ने की गोशिस करते हैं, तो क्या होता है, हमें number of list मिलती है वीडियो की, तो हमें क्या लगता है, हमें लगता है कि सारी वीडियो में वही information है जो हम चाहते हैं, तो मुझे लगता है तो बहुत सारी information है, ठीक वही काम है यहां गेहु के मामा में, आप देख सकते हैं इसमें यह गेहु की खेत है, किसान जब लगाता है, तो अपनी मेह तकि तो बहुत अच्छी हो रही है लेकिन इसे में कुछ होते हैं फर्जी फर्जी का मतलब यह जो आप देख aren't यह ही है खतरनाक कातिल यह है गेहु का मामा तो दोस्तों जैसे आप देख रहे हैं यह हमारा गेहु और यह हमारे गेहु के मामा यह देख सकते हैं यह हैं गेहु के मामा और यह है इनके भाणजे जो भी है इनका रिलेशन यह हैं गेहु तो मतलब क्या हुआ यह गेहु के माम है वो इन गेहों के बीच में ही है अगर किसान इसमें देखना स्टार्ट करेगा 20 से 30 परसंट यह गेहों के मामा भरे हैं यह क्या काम है इनका कोई काम नहीं इनको तोड़िए और इनको फेक दीजिए यह है unwanted wanted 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 हमारा गेहों है ठीक इसी तरह से हमारे यूटूब में है कुछ wanted channels है कुछ unwanted जो फर्जी आते हैं तो गेहों के मामा का हमारा relationship था वह ही था तो दोस्तों मैं एक रियल एक्जाम्पल आपको बताना चाहूंगा कि अभी कुछ दिन पहले क्या हुआ था श्रीदेज जी जी की मौत हुई जो authenticate user थे या जो user बहुत सालों से काम कर रहे हैं उन्होंने क्या किया उसके बारे में उनको जो भी information news से मिली या जो भी authenticate information मिली उन्होंने क्या किया अपना title बनाके content upload कर दिया चीक है बट रात रात क्या हुआ उनको कई सारे मिलियंस वीव मिले इसके देखा देखी आ गए मार्केट में फेक यूजर परलब यहू के मामा जैसे जो उन्होंने क्या किया टाइटिल बनाया अंदर कुछ भी कंटेंट डाला स्टोरी कुछ भी डाली बाहर का थंबोनेस पि मतकर रहे हैं को इनके हद्र के पीछ यह रीजन है वहव रीजन फलाना ढमा का सर्माहनी चाहिए उन फेक यूजर को जो लोग ऐसा करते हो, मैं हद हो गई, मतलब तुम जरा सा व्यूप आने के लिए जरा सा सब्सक्राइब तो नहीं मिलेगा, क्योंकि हर आदमी जानता है तुम फ्राइब हो, अधरवाइज होगा क्या, आपके चक्कर में जो अपना मेहनत करते हैं, अपना अच्छे से व्यूज बनाते हैं, वीडियो अपलोड करते हैं, उनको भी कोई नहीं देखेगा, क्योंकि बाकी सब की तरह वो भी कंसीडर किया जाएंगे, कि यह जो हीं क्यों मामा है, यानि फर सब्सक्राइब, कमेंट के लिए, कमेंट तो सही है, आपको गालिया ही मिलेगी, नो डाउट, तो उसके चक्कर में आप किसी के परस्नालिटी को, किसी के एमेज को तोड़िये, मरोडिये, मत, चाहे वो जीवित हो या नहीं हो, मत करिया ऐसा, दूसरी बात, आपके सारी इन सब्सक्राइब, उनका भी information आपके YouTube चैनल पर डिपेंड करती है, आपने जो information प्रोवाइड किया, तो लोगों misguide मत करी, और मैं उन सारे YouTube के user से कहना चाहूंगा, जो information है, वो authentic है या नहीं है, अटलीस उनके comment में जाए, लोगों का feedback देखे, reaction देखे, कि क्या ये जो हमार होना पड़ेगा, तो मेरे खाल से मैं सारे उन user से कहूंगा, यही तरीका है, एक तरह से अपने आपको बचाने का इन फर्ची user से, और fake user, प्लीज बंद करिये सब, इससे कुछ नहीं होना, अपने relation, अपने bound बनाईए, subscriber बनाईए, अच्छी information दीजिए, तभी आपके subscriber बन तब तक देखते रही है, टेकस में सर्मा, लाइक, सब्सक्राइब, कमेंड, डिसकमेंड, जो भी करना हो, कर दीजिएगा, तब तक लिए चलते हैं फिर, थैंक यू